अधर सब्स्न से मेरां है मai Rajn COL Zeus मेरा नम्स वेरे वही एक और कंफीशन दूर कर लिता हो कि और फास्ट ऊफीपॡशक कKK अर फास्ट वरेड़ा सते में फ़रक होता है फास्ट अजाते है फास्ट वर्त तो इसमें आ जाते है butterfly diagram picture में और सिर्फ overlap same method कहां गया है तो आप simple matrix multiplication से इसको solve कर सकते हो तो अगर आपको fast overlap पूछा है तो उसका दूसरा वीडियो है जो नीचे description में दिया गया है या फिर आप पूरे lastmentition.com की course में जाके चेक कर सकते हो यह overlap same method है सिर्फ overlap same method है यहाँ पर आपको linear convolution निकालना है with the using matrix multiplication तो यह फंटा पहले दिमाग में रखलो कि यह बाद में confusion ना हो तो दोनों अलग अलग चीज है भाई अगर fast पूछा गया है तो butterfly diagram से D.I.D.FFT से करना है simple overlap पूछा गया है कुछ fast wish नहीं दिया गया तो इससे solve करना है तो जोनों start करते हैं सबसे पहले आपको इससा दिया रहा है और पूछा रहा है कि find answer using और find linear convolution using overlap same method तो सबसे पहले overlap same method में तीन चीज़ा आपको ध्यान रखनी है L, M, और N यानि आप कितने inputs से मिलब कितने कितनी matrix multiplication लेना चाहते है 4. या फिर 6.8. अलग-अलग होती है तो हम N 4 लेते है देखो 2 बहुत छोटा हो जाएगा और 8 complicated हो जाएगा इसलिए हम देते 4 M क्या होता है? M होता है आपका सबसे छोटा signal तो आपका सबसे छोटा signal कौन सा है? H of N, उसकी length कितनी है? 1, 2, 3 तीन है उसकी length तो आपके M की value क्या होगी? M की value होती है 3 अब आया था L, तो L आपको खुद को calculate करना पड़ता है L यानि आप यह जो given input है उसमें से कितनी values ले रहे हो L मतलब आपका जो given input है उसमें से कितनी value ले रहे हो? तो कैसी पता चलेगा? तो formula L का L is equal to L is equal to N minus M plus 1 N कितना है? N है मेरा 4 minus 3 plus 1 तो मैं को 2 value मिलती है तो आपको क्या करना है? इस input मैं से 2-2 value लेनी है तो उसको किस तरह से आप अपना given input बनाते हो? मतलब यह तो X of N है तो X1 of N, X2 of N, X3 of N किस तरह से लेते हो? मैं आपको बता दो बहुत easy है सबसे पहले मुझे क्या लेना है? मुझे क्या लेना है? सबसे पहले तो X1 of N ओल आप add method में हम क्या करते थे? starting की 2 value लेते थे पीछे 0 डाल देते थे पहली 2 ठीक है? तो आप सोचते लो क्या ठीक है ना? बागे 2 value लेलो आगी 0 डालते रो ऐसा यहां पर बिल्कुल नहीं है भाई इसलिए थोड़ा से ध्यान दक्से रखना Y1 of N लिख दिया Y2 of N क्या करना है मैं को पता है? यह पिछली 2 value दिन वह आगे आ जाएगी और फिर आगे की 2 आएगी minus 1 2 ठीक है? तो X3 of N क्या होगा? minus 1 2 फिर आगे की 2 value क्योंसे 3 और minus 2 उसी तरह से X4 of N क्या होगा? 3 और minus 2 फिर पीछे की 2 value 3 और minus 2 के बाद क्या आदा? minus 3 minus 1 X5 of N X4 होगा न? X5 of N क्या होगा? minus 3 minus 1 1 1 X6 of N क्या होगा? 1 1 2 minus 1 2 और minus 1 पे खत्म नहीं उसको भी लेना है X7 of N क्या होगा? 2 minus 1 आगे तो क्योंकि मैं को N मेरा हमेशा 4 होता है तो यह दोनों जगा में खाली महीं रह सकता है इसलिए मैं आपे 0 put करोंगा तो इस तरह से overlap set method में हम अपना input को काटते है अब आपको H of N भी लिखना है तो H of N आप as it is जैसे लिखते हो 1,2,3 और इधर पीछे 0 आगे इधर आगे 0 कुछ नहीं आने वाला H of N all about और save के लिए same है उसको पीछे append करते 0 यह आ गया अब क्या करना है? Convolution क्या करना है? Convolution निकालना है उसी तरह से आपको X1 of N को H of 1 से करना है X2 of N को H of N से करना है X3 of N को H of N से करना है X7 of N को H of N तब करना है वह आप साथ बार value करनी है तो आपको पहला बतार दाओ बाकि आप खुद कर लेना तो आ जाते है इधर विजीबल है? हाँ तो जैसे आप देख सकते हो Y1 of N निकालना है तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ? X1 of N को H of N से linear convolution कर रहा हूँ यानि matrix multiplication कर रहा हूँ मेरा X1 of N के है X1 of N है मेरा 0012 और H of N के है मेरा 1230 तो matrix multiplication कर लेन के लिए उसको किस तरह से लिखते है अब क्या करना है? एक सड़ी उतर जाओ मतलब भी क्या? 123 उपड आतो एक और सड़ी उतर जाओ 123 0 एक और सड़ी उतर जाओ 123 0 H of N के value full हो गई यहाँ पे simple आपको जो given signal है X of N उसको line से लिख देनेगा 0012 clear है? अब simple सा क्या करना है? multiplication करना है 1 0 जा 0 0 0 0 3 1 जा 3 2 2 जा 4 उसी तरह से बाकी values कर लेते हम 2 0 जा 0 plus 1 0 0 plus 0 1 जा 0 plus 3 2 जा 6 उसी तरह से 3 0 जा 0 plus 2 0 plus 1 1 जा 1 plus 0 2 जा 0 उसी तरह से 0 0 plus 3 0 plus 2 1 जा 2 plus 1 2 जा 2 plus 1 2 जा 2 0 0 3 0 0 2 1 जा 2 1 2 जा ठीक है तो जोस्तों value जाएकि 7 6 1 4 तो simple जा simple सा आपको matrix multiplication करना है उसी तरह से आपको Y1 of N की value मिली तो वैसे ही आपको जैसे X1 of N को H of N से multiply करके ये value निकाला है आपको X2 of N को H of N से multiply करके Y2 of N Y3 of N Y4 of N Y5 of N Y6 of N Y7 of N निकालना है लेकिन एक बास जब आप practice कर लेते हो इसी चीज़ को तो आपको फटाफट हो जाएगा ये तो FFT से तो काफी काफी छोटा है अगर आप बटरफला करने जाओगे अगर फास्ट वाल आ गया तो यार पॉड लग जाएगी तो जैसे आप मैं देख सकते हो मैंने इन सबकी वैली इस निकाल चुका हूँ पहला आपने को क्या मिला 7614 उसी तरह से आपको सेकेंड 3rd 4 5 6 7 साथ वैली निकालनी है अब उसके बाद आजाता है सेव एड में हमने किया था एड में हम क्या कर रहे थे जो लास्ट के दो डिजिटे और पहले को दो डिजिटे उनको आड करते लेकिन यह सेव है यहां पर सेवैन और 24 वांसर था सेवं सिक्स उड़ा दिया और सहीं तरह से मैसटे और 0 रखा का दो उड़ा-दीए 7 और 6 रखा आगे के दो उड़ा दी है 4 और minus 3 यह मेरा given answer है That's it It was so easy आप आराम से कर सकते हो यह चीज अगर यह चीज आए तो इसको मत छोड़ना क्योंकि यह easy है और आप कर सकते हो लेकिन इसको practice चीए तो 2-3 बार इसको practice करो That's it, thank you so much अब आप पूरा DSP करना चाहते हो www.lastmomentution.com पर जाके पूरा course कर सकते हो वो free है तो आप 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 से उचक कर सकते हो पूरा course detailing में बलब एक के बाद एक लाइन से playlist में दिया हुआ That's it, thank you so much वीडियो देखने के लिए Have a nice day and best of luck for exams